16 जनवरी 1920 अंग्रेजों का शासन था और मुंबई के एक पारसी परिवार में एक बच्चे का जन्म हुआ। जब वो छः साल का हुआ तो उसके एडमिशन की बारी स्कूल में आई। स्कूल के प्रिंसिपल ने उसके नामांकन से कहते हैं मना इसलिए कर दिया क्योंकि वो बच्चा पूरी तरह से हकलाता था। और ठीक उसी समय में आज़ादी की लड़ाई देश में चल रही थी और देश के सबसे काबिल वकील के घर में एक बिटिया का जन्म हुआ। बाद में उसे भी गूंगी गुड़िया कहा जाने लगा। उसका नाम इंदिरा गांधी था और वो बच्चा जो हकलाता था, जिसका एडमिशन स्कूल में होने नहीं पाया था, वो बच्चा भारत के न्यायिक इतिहास का सबसे सम्माननीय व्यक्ति बन गया। उनका नाम नानी पालकीवाला था। आज भी सुप्रीम कोर्ट में नानी पालकीवाला का नाम बहुत सम्मान से लिया जाता है। इंडियन Judiciary में नानी पालकीवाला से बड़ा नाम किसी का नहीं है। हाल में भारत के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने उन्हीं के सम्मान में कहा कि हमने जो कुछ भी सीखा है नानी से ही सीखा है। भारत में आज भी वकील नानी के नाम पर शपथ लेते हैं कि हमें उनके जैसा बनना है। जब नानी पालकीवाला सुप्रीम कोर्ट में जिरह करते थे तो सामने जजेस भी मौन हो जाते थे। नानी जो बचपन में हकलाते थे बुरी तरह से, ऐसा क्या हुआ कि वो उस समय गूंगी गुड़िया कही जाने वाली इंदिरा गांधी से सीधे टकराने लगी। इंदिरा गांधी की सरकार ने उस नानी पालकीवाला को भारत के अटॉर्नी जनरल बनने की का अवसर दिया, लेकिन नानी ने भारत के अटॉर्नी बनने का प्रस्ताव लात मार दिया। अटॉर्नी जनरल भारत के सबसे बड़े न्यायविद होते हैं, भारत सरकार का पक्ष सुप्रीम कोर्ट में रखते हैं।
लेकिन नानी ने उस न्यायपालिका के वकीलों के सर्वोच्च पद को ठुकरा दिया। सरकार इंदिरा गांधी की थी और इंदिरा गांधी उस समय में अब पीक पकड़ रही थी। इंदिरा ने उन्नीस सौ उनहत्तर में दो संविधान में दो संशोधन लाए और उसने इस देश की पूरे चरित्र को बदल दिया। दरअसल अंग्रेजी सत्ता के समय में जो रजवाड़ों से एक वायदा किया गया था, इंदिरा ने उस वायदे को तोड़ दिया। इंदिरा ने रजवाड़ों को मिलने वाले प्रीवी पर्सेस को खत्म कर दिया, जो एक उनसे वायदा था कि उन्हें उसी राजा की तरह रखा जाएगा। संविधान में संशोधन करके इंदिरा ने उसे खत्म किया, उनकी लोकप्रियता चरम पे चली गई। उसके बाद उन्होंने उसी समय में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया। इंदिरा की लोकप्रियता एकदम पीक पर थी। इंदिरा गूंगी गुड़िया से अब देश की सबसे लोकप्रिय प्रधानमंत्री के सफर पर निकल रही थी। उसी समय सुप्रीम कोर्ट में एक केस आया। दिल्ली से हजारों किलोमीटर दूर केरल में एक संत, एक मठ का प्रमुख था, नाम था केशवानंद भारती। केशवानंद भारती केरल के एक मठ चलाते थे। उनका मामला सुप्रीम कोर्ट कैसे पहुंच गया? दरअसल केरल सरकार ने मठों की जमीन का अधिग्रहण करना शुरू कर दिया। कमाल की बात है कि जिस देश में आज भी मंदिरों की प्रॉपर्टी सरकार कब्जा कर लेती है, वक्फ बोर्ड की संपत्ति छूने का अधिकार नहीं, मस्जिदों गिरजाघरों के पैसे उन धार्मिक संस्थाओं के होते हैं, मंदिरों के पैसे सरकार अपने कब्जे में ले लेती है, इसका विरोध हो रहा है। लेकिन उस दौर में जब केशवानंद भारती ने विद्रोह अपनी सरकार से किया तो नानी जग गए। नानी पालकीवाला को ढूंढा गया और नानी पालकीवाला सुप्रीम कोर्ट में केशवानंद भारती के वकील बनकर सामने आए। केसवानंद भारती वर्सेस स्टेट का मामला सुप्रीम कोर्ट में चला। किसे पता था कि भारत के इतिहास को बदल देने वाला, भारत के संवैधानिक ढांचा को बदल देने वाला एक फैसला हो जाएगा। केशवानंद भारती जो मठ के संचालक थे, भगवाधारी थे, उसकी वकालत देश के तब के सबसे सम्मानित वकील कर रहे थे। नाम था वही जो बच्चा हकलाता था, नानी पालकीवाला।
अब हकलाने वाला बच्चा देश का सर्वश्रेष्ठ वकील बनने वाला था। उसकी लोकप्रियता चरम पे थी। नानी पालकीवाला ने सुप्रीम कोर्ट में ऐसी जिरह की जिसने सब कुछ बदल दिया, संवैधानिक ढांचे को बदल दिया। दरअसल जवाहरलाल नेहरू ने संविधान में कुछ बदलाव किए थे और ये कहा था कि सुप्रीम कोर्ट कुछ कानूनों के साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकता, संसद के बनाए कानून के साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकता। और इंदिरा जो कुछ भी कर रही थी उसी रूल के हिसाब से कर रही थी। इंदिरा के ज़्यादातर फैसले जनहित के थे और इसीलिए उनकी लोकप्रियता बदल बढ़ती जा रही थी। उन्नीस सौ सड़सठ में जब इंदिरा गांधी देश की प्रधानमंत्री थीं, उसी समय में गोलकनाथ मामले में सुप्रीम कोर्ट ने मौलिक अधिकार में कटौती करने पर रोक लगाने की बात करी कि संविधान में जो मौलिक अधिकार है उसमें कटौती नहीं किया जा सकता, मौलिक अधिकारों को छीना नहीं जा सकता। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को इंदिरा गांधी ने 1971 में 24वां संशोधन करके पूरी तरह से बदल दिया। अब नानी इससे नाराज चलने लगे। फिर क्या था, सुप्रीम कोर्ट में वो भारत सरकार के खिलाफ जाने लगे। दरअसल इसका बहाना केशवानंद भारती हो गए। सनातन भारत उस समय में सेकुलरिज्म जैसा कोई मुद्दा नहीं था। भारत आजाद हुआ था, हिंदुओं ने पीड़ा झेली थी, पाकिस्तान मुसलमानों ने ले लिया, तो उस समय सेकुलरिज्म जैसा कोई मुद्दा था नहीं इस देश में। इंदिरा गांधी ने के खिलाफ ये मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। इंदिरा गांधी चाहती थी कि हर हाल में केसवानंद भारती केस में केशवानंद की हार हो, नानी पालकीवाला ये केस हार जाए। इंदिरा ने पूरी जुगत लगा दी और इसके बाद सुप्रीम कोर्ट में जब ये मामला आया तो तेरह जजों की संवैधानिक पीठ ने इस पे सुनवाई की। तेरह जजों की संवैधानिक पीठ ने जब इस मामले की सुनवाई की, लंबे समय तक अड़सठ दिनों तक इस मामले की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में हुई। भारत के इतिहास में न भूतो न भविष्यति, इससे पहले कभी तेरह जज एक साथ बैठे नहीं थे और इसके बाद भी कभी एक साथ नहीं बैठे। तेरह का आंकड़ा दुनिया में बहुत जगह अशुभ माना जाता है। भारत में भी तेरह जजों के इस पीठ के इस फैसले ने एक बुनियाद रख दी सब सरकार, कार्यपालिका और न्यायपालिका में टकराहट की। वहीं से एक ऐसी बुनियाद पड़ी जो अब तक खत्म नहीं हो रही। 24 अप्रैल 1973 को केशवानंद भारती बनाम स्टेट मामले में सुप्रीम कोर्ट का हिस्टोरिकल फैसला आया और जब ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया तो पूरा देश चौंक गया। तब के chief justice of India justice S M Sikri की अध्यक्षता वाली बेंच ने यह फैसला दिया और सीकरी की अध्यक्षता वाली बेंच ने जब यह फैसला दिया, उस फैसले में यह साफ-साफ संकेत दे दिया गया कि सुप्रीम कोर्ट की भारत की जो सरकार है संविधान में के मौलिक ढांचे को नहीं छेड़ सकती। केसवानंद भारती केस में यह साफ कहा गया कि सरकार संविधान से ऊपर नहीं है, संशोधन तो सरकार कर सकती है, संसद संविधान में संशोधन तो कर सकता है, लेकिन उसके बेसिक स्ट्रक्चर, उसके मूल भावना से खिलवाड़ नहीं कर सकता। सरकार यदि किसी कानून में बदलाव करती है तो अदालत को समीक्षा करने का अधिकार है। दरअसल ये जो थर्ड पॉइंट है उसने सुप्रीम कोर्ट को सुप्रीम बना दिया भारत की संसद से कि सरकार यदि किसी कानून में बदलाव करती है तो अदालत को समीक्षा करने का अधिकार है। इसी पॉइंट ने, केसवानंद भारती केस के इसी पॉइंट ने दरअसल भारत की संसद से भी सुप्रीम कोर्ट को सुप्रीम बना दिया। इंदिरा गांधी इसे डाइजेस्ट नहीं कर पाई। उस मठ पर केशवानंद भारती का तो कब्जा हो गया, लेकिन भारत की संवैधानिक व्यवस्था पर मानो सुप्रीम कोर्ट का कब्जा हो रहा था। इंदिरा उस समय लोकप्रियता के पीक पर थी। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को नहीं बदला, लेकिन उन्होंने उन जजों को ऐसी सजा देने की सोची जो इससे पहले उनके पप्पा भी नहीं कर पाए थे। अगले ही दिन भारत के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस सीकरी का रिटायरमेंट था, मतलब 25 अप्रैल 1973 को सीकरी तेरहवें मुख्य न्यायाधीश थे। इस देश के तेरहवें मुख्य न्यायाधीश थे जस्टिस सीकरी। चौदहवें मुख्य न्यायाधीश का चयन होना था, मतलब तेरह का आंकड़ा फिर टकराहट का कारण था। और चौदह में चीफ जस्टिस, तेरह के बाद जब चौदह में चीफ जस्टिस की नियुक्ति होनी थी, इंदिरा गांधी ने तीन जजों को सुपरसीड करके, हटा करके जस्टिस ए एन रॉय को भारत का मुख्य न्यायाधीश बना दिया। और जो ही जस्टिस रॉय को उन्होंने भारत का मुख्य न्यायाधीश बनाया तो उनसे सीनियर जो तीन और जज थे, मतलब चौथे जज एक तो रिटायर कर गए, जो तीन और जज थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया। भारत के इतिहास में यह पहली बार हुआ कि सुप्रीम कोर्ट से के जजों को ऐसी सजा सरकार ने दी। इससे भारत के लोकतांत्रिक ढांचा को चोटिल हुआ, क्योंकि सिक्स वर्सेस सेवन के टकराहट से केशवानंद भारती केस में ये जीत हुई थी। मतलब सात जजों ने केशवानंद भारती केस में उस मठ के महंत को डिग्री दी थी, लेकिन यह मामला केशवानंद भारती के सिर्फ नाम तक रह गया। इसका मूल उद्देश्य जो नानी पालकीवाला के बहस में आया वो केसवानंद भारती तक ही सीमित नहीं रहा। उसने भारत के संविधान के मौलिक ढांचे को बदल कर रख दिया। उसने सरकार की शक्ति को छीन लिया, उसने संसद की शक्ति को छीन लिया और सुप्रीम कोर्ट को सुप्रीम बना दिया। दरअसल नानी पाल पालकीवाला के जिरह में यह बात कही गई कि नानी पालकीवाला ने भारत की जनता को अधिकार दिया, मौलिक अधिकार जो इस देश की जनता को है उसे बचाया। इस देश की संसद, इस देश की सरकार जनता के मौलिक अधिकार को नहीं छीन सकती। इसीलिए लोकप्रियता के पीक पर चले गए। और चूंकि एक वकील के रूप में उन्होंने Judiciary का सम्मान बढ़ाया, इसीलिए तमाम न्यायाधीश नानी पालकीवाला का सम्मान करते हैं। इस फैसले ने सरकार और सुप्रीम कोर्ट की टकराहट बढ़ा दी, कार्यपालिका और न्यायपालिका की टकराहट बढ़ा दी। केसवानंद भारती केस के बाद ये इस कदर बढ़ा, इंदिरा इस कदर बदले के भाव में थी कि उन छह जजों को छोड़ने के मूड में नहीं थी। एक जज तो पहले चीफ जस्टिस रिटायर हो गए थे, उन्हें कोई सरकारी सुविधाएं नहीं दी गई। दूसरे जज जो तीन बाद के जज थे, उन तीनों जजों को सुपरसीड करके चौथे जज ए एन रे को उन्होंने चीफ जस्टिस बना दिया। चार जज पहले निपट चुके थे। जस्टिस रे के बाद, उनके रिटायरमेंट के बाद बारी एच आर खन्ना की थी। वो पांचवें जज थे जिन्होंने सरकार के इस के खिलाफ फैसला दिया था। एच आर खन्ना को सुपरसीड करके उन्होंने एच एम बेग को चीफ जस्टिस बना दिया। एच आर खन्ना ने भी अपने पूर्ववर्ती तीन जजों की तरह इस्तीफा दे दिया। मतलब गले की हड्डी जो पांच जज थे उसे वो निपट चुके थे। सुप्रीम कोर्ट से इंदिरा हटा नहीं सकती थी, लेकिन उस समय पावर था सरकार के पास कुछ हद तक, लेकिन ऐसा भी नहीं था कि सुप-, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को कौन तय करेगा। इंदिरा गांधी अब अपने पूरे रुआब पर थी। इंदिरा मतलब इंडिया हो गया, इंदिरा ही सब कुछ हो गई। सुप्रीम कोर्ट को जो नाथ दिया इंदिरा गांधी, तो इंदिरा गांधी से बड़ा कुछ भी नहीं था। इंदिरा गांधी ने सीधे सुप्रीम कोर्ट से, सीधे भारत की न्यायपालिका से टक्कर ले लिया।
एच आर खन्ना के जगह पर एच एम बेग तो बन गए चीफ जस्टिस, लेकिन इसी बीच इलाहाबाद high court में एक मामला आया इंदिरा गांधी के चुनाव से जुड़ा हुआ, और इलाहाबाद high court ने इंदिरा गांधी के चयन पर ही कोई असंवैधानिक बता दिया। मतलब देश के प्रधानमंत्री संसद की सदस्य नहीं रहेंगी, इलाहाबाद high court ने यह फैसला कर दिया। और इलाहाबाद high court के इस फैसले के साथ ही इंदिरा इतना तिलमिला गई। जिस इंदिरा गांधी ने सुप्रीम कोर्ट को नाथ दिया था, उस इंदिरा गांधी को high court के एक जज ने उनके चयन पर ही, उनके चुनाव पर चुने जाने पर को ही असंवैधानिक करार दिया। मतलब उनकी संसद की सदस्यता छीन ली, और यदि वो संसद की सदस्यता नहीं रह गई रह गई तो वो भारत की प्रधानमंत्री नहीं रह सकती थी। इलाहाबाद high court के इस फैसले से नाराज इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लागू कर दिया, जो भारतीय लोकतंत्र पर सबसे बड़ा धब्बा है। अब सुपर पावर इंदिरा गांधी हो गई, वो जो चाहती थी वही करती थी। अपनी लोकप्रियता के शिखर पर थी इंदिरा। बैंकों के राष्ट्रीयकरण से लेकर के रजवाड़ों को नाथने वाली इंदिरा, सुप्रीम कोर्ट को नाथने वाली इंदिरा लोकप्रियता के चरम पे थी। उन्हें लोह महिला कहा जाने लगा। अमेरिका जैसे कई देशों ने कहा कि भारत में एक पुरुष है जो इंदिरा है, मतलब एक महिला को मर्द बताया गया। वो गुंगी गुड़िया अब जब बोलती थी तो दूसरे सिर्फ सुनते थे। इंदिरा की लोकप्रियता चरम पे थी और जब इमरजेंसी लागू हुआ, उस इमरजेंसी के दौर में कई अत्याचार हुए। जेपी का आंदोलन चल रहा था, लोगों को अरेस्ट करके बड़े-बड़े नेताओं को जेल भेजा जाने लगा, सब कुछ संविधान की धज्जियां उड़ाने उड़ाया जाने लगा और सुप्रीम कोर्ट भी बेबस नजर आने लगा। लेकिन इसी बीच चुनाव हुए और जनता में ये मैसेज गया कि इंदिरा तानाशाह हो गई है और देश में पहली बार आज़ादी के बाद से 1977 में congress पार्टी चुनाव हार गई और जनता दल की सरकार बन गई, जनता पार्टी की सरकार बन गई। और उस पार्टी में की तरफ से नानी पालकीवाला, जिन्होंने कहा था कि वो अटॉर्नी नहीं बनेंगे, वो अमेरिका में भारत के राजदूत बनाए गए, क्योंकि वो इतने तेज तर्रार थे कि देश ने अमेरिका जैसे राज, मतलब सबसे काबिल व्यक्ति को जो उप उच्चायुक्त नियुक्त किया जाता है, जहां पंडित नेहरू ने अपनी बहन को भेजा था, अमेरिका में इंदिरा ने जिस व्यक्ति को अटॉर्नी बनाना चाहा वो बना नहीं पाई। जनता पार्टी की सरकार में नानी तीन साल तक, ढाई साल तक भारत की उच्चायुक्त रहे, इंडियन एम्बेसडर रहे। इसका मतलब यह साफ है कि नानी पालकीवाला को सरकार और सिस्टम में काम करने से ऐतराज नहीं था। नानी को दरअसल इंदिरा चुभती थी। नानी अब तक के देश के सबसे काबिल वकील थे और इंदिरा को नाथ करके उन्होंने अपनी काबिलियत दिखाई। कहते हैं कि नानी पालकीवाला से बेहतरीन जिरह करने वाला अदालत में आज तक कोई वकील नहीं हुआ। नानी की अभी हाल ही दिनों में मौत हो गई और 50 साल हो गए हैं उस फैसले के। 24 अप्रैल को 50 साल हो गए। 50 साल के बाद फिर नानी पालकीवाला के जिरह वाला यह केशवानंद भारती बनाम स्टेट केस मोदी सरकार को चुभ रहा है, क्योंकि उस फैसले ने सुप्रीम कोर्ट को सुप्रीम बना दिया। और जिस तरह से इंदिरा गांधी कई मामले में तानाशाह हो गई, सरकार का मानना है कि सुप्रीम कोर्ट उसी ढंग से तानाशाह हो गया है। यही कारण है देखिए, इस देश के कानून मंत्री लगातार ये कहते रहे कि सुप्रीम कोर्ट में भाई भतीजावाद है और जो भाई भतीजावाद करके चुने आते हैं, योग्यता के आधार पर नहीं चुने जाते, जिनका देश की जनता के प्रति जिम्मेदारी नहीं होती है, वो व्यक्ति सुप्रीम कैसे हो सकता है। बात यहीं तक नहीं रुकी। भारत के उपराष्ट्रपति जो राज्यसभा के सभापति भी होते हैं, संसद के अंदर उन्होंने बहुत बड़ी बात कह दी। उन्होंने कहा इस देश की जनता के प्रति जिम्मेदार नहीं है सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट संविधान से बड़ा नहीं होता। और सीधे तौर पे उन्होंने केसवानंद भारती केस पर को चुनौती दी कि ये इलीगल फैसला था। राज्यसभा के सभापति धनखड़ यहीं नहीं रुके। उन्होंने कहा यह चुभता है कि संसद इस देश का प्रतिनिधित्व करती है, जनता के प्रति सीधे तौर पर जिम्मेदार इस देश की संसद है, सुप्रीम कोर्ट नहीं। तो सुप्रीम कोर्ट कैसे यह तय कर सकता है कि इस देश में कानून क्या बढ़ेगा? संसद के बनाए कानून को सुप्रीम कोर्ट कैसे चुनौती दे सकता है? धनखड़ ने लंबा भाषण दिया और चूंकि वो वरिष्ठ वकील रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के, इसलिए उनकी बात सुप्रीम कोर्ट को भी चुभी, लेकिन चूंकि वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से प्रोटोकॉल में बड़े थे, सुप्रीम कोर्ट ने चुप्पी लगा दी। धनखड़ कई सभाओं में भी यह बात कहने लगे कि सुप्रीम कोर्ट को लक्ष्मण रेखा तय करनी चाहिए, और उन्होंने पहली बार पहली बार संवैधानिक पद पर बैठा किसी व्यक्ति ने सीधे तौर पर केसवानंद भारती केस को गलत बताया, गैर संवैधानिक बताया और कहा इसे डस्टबिन में डालने की जरूरत है। बात उपराष्ट्रपति तक ही नहीं, बात राज्यसभा के सभापति तक ही नहीं, लोकसभा के सभापति ने भी इस पूरे मामले पर ओम बिरला की भी टिप्पणी आ गई। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट को लक्ष्मण रेखा नहीं लांघनी चाहिए और सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम नहीं होता, सुप्रीम संसद होती है। जिस सुप्रीम कोर्ट ने देश के कानून मंत्री के लिए अटॉर्नी को कहा था कि अपने मंत्री से कहिए कि वो सीमा में रहे, उस सुप्रीम कोर्ट ने इसके बाद चुप्पी लगा दी। संविधान में सुप्रीम कौन है, इसकी व्याख्या साफ है कि संसद सुप्रीम है। भारत के राष्ट्रपति सुप्रीम हैं, प्रोटोकॉल में उपराष्ट्रपति नंबर टू हैं, नंबर तीन पर भारत के प्रधानमंत्री हैं। उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के बाद ही भारत के मुख्य न्यायाधीश आते हैं। सुप्रीम कोर्ट लोकतंत्र का एक स्तंभ तो है, एक पहिया तो है, लेकिन वो सुप्रीम नहीं है। लेकिन केशवानंद भारती जजमेंट को यदि आप देखें तो इस साफ हो जाता है कि सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम हो गया। सरकार संविधान से ऊपर नहीं, ये सुप्रीम कोर्ट तय करता है, कहता है। अपनी जजमेंट में केशवानंद भारती का जो दूसरा पॉइंट है कि इसका कि संविधान में संशोधन तो किया जा सकता है, लेकिन उसके बेसिक स्ट्रक्चर को टच नहीं किया जा सकता। ये सुनने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जो अगली टिप्पणी, अगला आदेश में जो जोड़ा है कि सरकार यदि किसी कानून में बदलाव करती है तो अदालत को समीक्षा करने का अधिकार है। इसी अधिकार ने इस देश के लोकतंत्र को बंधक बना दिया है। किसान आंदोलन से किसान बिल पे सुप्रीम कोर्ट ने कुंडली मार लिया। सीए जो इस देश के नागरिकता देने का अधिकार था, जो उन लोगों को जो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश से आए हुए थे, जो हिंदुस्तानी बेसिकली थे, सुप्रीम कोर्ट ने संसद के बनाए हर कानून पर कुंडली मार दिया। दरअसल आम आदमी को यह लगता है कि सरकार ने संसद के दोनों सदनों से जिस बिल को पास कर दिया, राष्ट्रपति ने जिस पे मुहर मार दी, वो कानून बन गया। लेकिन इसी केसवानंद भारती केस ने सुप्रीम कोर्ट को संसद से सुप्रीम बना दिया, जिसकी आखिरी टिप्पणी थी कि सरकार यदि कोई कानून बनाए तो सुप्रीम कोर्ट उसमें बदलाव कर सकता है, उसकी समीक्षा कर सकता है। इसीलिए सीए अब तक लटका हुआ है, किसान मामला लटका हुआ है, संसद की द्वारा पास कानून रुका हुआ है। प्रचंड बहुमत से चुनी हुई सरकार वो कुछ भी नहीं कर पाती जिसके लिए जनता से वायदा करके आई थी। इसीलिए narendra modi सरकार केसवानंद भारती केस मामले को ध्वस्त कर देना चाहती है, ताकि इस देश में सुप्रीम संसद रहे, सुप्रीम कोर्ट नहीं, क्योंकि जनता के प्रति जिम्मेदार सुप्रीम कोर्ट हो नहीं, संसद होता है। इसीलिए देश के कानून मंत्री ने बार-बार कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के जज चुनाव नहीं लड़ते। वो कह रहे हैं कि उनके चयन की प्रक्रिया सरकार के हाथ में होनी चाहिए, क्योंकि सरकार के पास जो शक्तियां हैं, सरकार के पास जो स्ट्रक्चर्स हैं, उससे सही व्यक्ति का चुनाव हो सकता है सुप्रीम कोर्ट के जज के लिए। सुप्रीम कोर्ट के पांच जजों में से तीन जज जिसे चयन कर देंगे वही सुप्रीम कोर्ट का जज हो जाएगा, high court का जज हो जाएगा। मतलब उन तीन लोगों के नज़र में जो बेहतर होगा वो चयनित जज हो जाएगा, बाकी लोग बेकार रह जाएंगे यदि योग्य हैं तो। जनता कोई बात कन्विंस हो रही है। यही कारण है कि केशवानंद भारती, जो भारत के इतिहास में सबसे ज़्यादा जजों के द्वारा दिया गया फैसला है, जो सुप्रीम कोर्ट के इतिहास में सबसे महत्वपूर्ण फैसला माना जाता है, उसे सरकार अब खत्म कर देना चाहती है। दरअसल तेरह जजों के इस फैसले ने, देश के तेरह में चीफ जस्टिस की अगुवाई में तेरह जजों के इस फैसले ने सुप्रीम कोर्ट और संविधान के बीच चुभन पैदा कर दी है। यूं कहिए कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच टकराहट पैदा कर दी है। तेरह कई जगह अशुभ माना जाता है। भारतीय लोकतंत्र के लिए भी क्या यह अशुभ हो गया है, जिसके कारण भारत की कार्यपालिका और न्यायपालिका टकराती नजर आती है। केशवानंद भारती नहीं रही, इंदिरा गांधी भी नहीं रहे, लेकिन इस देश का संविधान है, इस देश का संसद है, इस देश का लोकतांत्रिक ढांचा बरकरार है। भारत का संविधान लचर है, उसमें बदलाव की पूरी व्यवस्था की गई है और कुछ भी बदलाव इस देश की जनता के हित में होना चाहिए। विश्लेषण आपको कैसा लगा, इसके कंटेंट पसंद आए तो इसे शेयर लाइक जरूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।